बच्चे को लगातार अगर झागदार पॉटी आ जाती है एक बार, दो बार, तीन बार, तो उस टाइम पे जो हमारे घर के बड़े लोग हैं वो सीधे के सीधे हमारे ऊपर शक की निगाह से देखते हैं कि ज़रूर माँ ने कुछ खाया होगा, कुछ ऐसी चीज़ें खा ली होंगी जिसकी वजह से बच्चे को अपच हो गई या उसकी पॉटी इतनी खराब सी हो रही है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगी कि इसके अलावा भी एक बहुत बड़ा रीज़न होता है। अगर महिला ने कोई भी ऐसे जंक फूड नहीं खाया है, स्पाइसी फूड नहीं खाया है, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारे रीज़न होते हैं जहाँ पर मैं एक ही रीज़न के ऊपर ज़्यादा फोकस करने वाली हूँ, क्योंकि दूसरा रीज़न बताऊंगी तो वीडियो और लेंदी हो जाएगा। तो आप सिर्फ और सिर्फ एक और रीज़न के ऊपर फोकस करें कि किसके वजह से आपको झागदार पॉटी आती है। तो देखिए, झागदार पॉटी आने के बहुत सारे रीज़न होते हैं, लेकिन उसमें से एक फोकस करूंगी। आप उस बातों को समझिए और आप चिंतित बिल्कुल मत होइए, क्योंकि आप एक परफेक्ट माँ बनने की कोशिश कर रही हैं, सब कुछ अपने बच्चे के साथ अच्छा कर रही हैं, लेकिन स्टिल अगर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आती है तो उन प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालेंगे, बल्कि अपने आप को दोषी या दूसरे जो लोग आपको दोषी मान रहे हैं वो भी ये उन वीडियो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा कि जो लोग ये सोचते हैं कि बच्चे का इसने अच्छे से ध्यान नहीं रखा होगा, लेकिन कुछ चीज़ें बच्चे के साथ हो जाती हैं, इसके ऊपर अपने आप को ब्लेम डालने की आवश्यकता नहीं है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Harshita Verma है और आपका मेरे channel Twins My World Baby Care पे बहुत बहुत स्वागत है। जब झागदार पॉटी आती है, बच्चे को ग्रीन ग्रीन पॉटी भी आ जाती है, झाग झाग जैसा होता है, या फिर कई बार क्या होता है फटा फटा दूध जैसा पॉटी आता है, तो वो बिल्कुल भी सामान्य कह सकते हैं, एक दो बार बच्चे को हो जाती है। लेकिन अगर तीसरे चौथे दिन ये चीज़ें रिपीट कर रही हैं तो आप अपने पीडियाट्रिशियन से ज़रूर मिलें। आप देखिए चेंजेस क्या आता है लाइफ में। देखिए क्या होता है कि चेंजेस आपको क्या करना है कि जैसे ही आप बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं, ब्रेस्ट फीडिंग कराने से पहले अपने ब्रेस्ट की अच्छी तरह से मसाज कर लें, साफ सफाई कर लें, क्योंकि ब्रेस्ट के ऊपर भी कुछ ऐसे परत होते हैं जो कि गंदे होते हैं, डेड सेल्स होते हैं जो आपके निप्पलों पे पड़े होते हैं, उनको क्लीन करना ज़रूरी होता है, क्योंकि जैसे ही महिला ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं आप अपने बच्चे को पोषित कर रही होती हैं, तो कोई भी एक्स्ट्रा बैक्टीरियाज या गंदगी आप कोशिश करें कि अच्छी तरह से मिल्क को, मिल्क पिलाने से पहले अपने ब्रेस्ट को अच्छी तरह से क्लीन कर लें। दूसरी चीज़ है कि ब्रेस्ट आप हल्का सा उसके ऊपर मसाज ज़रूर करें। मसाज करने से होता क्या है कि जैसे ही बच्चे को जब आप मिल्क पिलाते हैं तो पहला जब अगर आप मिल्क बच्चे को लैच कराते हैं तो पहला जो पाँच मिनट सात मिनट का जो मिल्क होता है वो बिल्कुल पतला पतला होता है, पानी वाला मिल्क होता है। तो पानी वाला मिल्क जब बच्चे के पेट में जाता है तो बच्चे का पेट होता है बिल्कुल छोटा, छः महीने से छोटे बच्चे का पेट बिल्कुल छोटा होता है, उसका वो पानी से ही वो पेट भर जाता है और जितनी न्यूट्रिशन बच्चे को चाहिए उतनी न्यूट्रिशन उसको नहीं मिल पाती है। तो आपको कोशिश ये करना है कि थोड़ी देर पहले आपको हल्का सा ब्रेस्ट का मसाज करना है, ब्रेस्ट को क्लीन करना है, तभी जाके आप बच्चे को लैच कराइएगा। तब आप देखिएगा कि एक से दो मिनट के अंदर अंदर ही आपको वाइट कलर का दूध निकलना स्टार्ट हो गया, क्योंकि उसके पहले जो मिल्क निकल रहा है वो बिल्कुल पानी वाला है और पानी वाला मिल्क अगर बच्चा ज़्यादा पीता है, जिसके वजह से बच्चे को फटी फटी फटियाँ आती हैं, चाहे आपको कितने भी सारे लोग बोल दे कि नहीं ये गलत खान पान की वजह से हुआ, लेकिन महिलाएं इतनी ज़्यादा गलत खान पान नहीं करती हैं, रादर बॉयज़ थोड़ा सा ज़्यादा करते हैं, लेकिन महिलाएं इतना ज़्यादा नहीं करती हैं। तो आप ये कोशिश करें, खान पान को तो आपको ध्यान में रखना ही रखना है, भोजन में आपको हींग या अजवाइन आपको डालना ही डालना है, लेकिन आप कोशिश ये करें कि ब्रेस्ट का मसाज करने के बाद ही बच्चे को लैच कराएं। जब अगर आप लैच कराती हैं तब आप महसूस करिएगा कि वाइट रंग का अगर मिल्क आ रहा है, जिससे कि बच्चे का पेट भर रहा है, वो अच्छी तरह से पोषित हो रहा है, तो उसकी पॉटी भी बिल्कुल सही होगी। लेकिन वहीं पर बहुत सारी महिलाओं की एक तीसरी गलती क्या होती है कि तुरंत तुरंत से ब्रेस्ट का ट्रांजिशन करना। जैसे मैंने आपको बताया कि ब्रेस्ट अच्छे से साफ कर लीजिए, मसाज कर लीजिए, एक से दो मिनट के अंदर आपको नॉर्मल वाइट कलर का दूध आना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन तुरंत से आपने सोचा कि चलो एक से नहीं दूसरे से पिलाती हूँ, तो कई बार क्या होता है कि बच्चे को थोड़ा ही पीना है, पाँच मिनट का ही उसको चाहिए फीडिंग, लेकिन दो मिनट तो आपने लेफ्ट ब्रेस्ट से पिला दिया, राइट ब्रेस्ट से दो मिनट पिला दिया, उसका पेट भर गया और ऊपर ऊपर मिल्क से उसका पेट भर गया। कोशिश करें कि पाँच से दस मिनट एक ही ब्रेस्ट से आपको पिलाना है, तब जाके आप बच्चे के लिए उसको ट्रांजिशन आप करिए। तुरंत तुरंत से अगर वो ट्रांजिशन करिएगा तो ऊपर ऊपर का ही मिल्क ही बच्चे को जाएगा। तो इस तरह से आप अपने जो लैचिंग कराने का जो टेक्निक है, जो आपके ब्रेस्ट फीडिंग का जो टेक्निक है, वहां से अगर आप चेंजेस करिएगा तो आपके बच्चे को झागदार पॉटी, दानेदार पॉटी आने की संभावनाएं बहुत कम होगी। लेकिन झागदार पॉटी आना और उसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है, लेकिन उसमें मैंने पूरी रीज़न के बारे में नहीं बताया है। पूरी रीज़न बताने के लिए नेक्स्ट वीडियो बताऊंगी कि और भी रीज़न होते हैं जिसकी वजह से झागदार पॉटी आती है। उसके लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर देखते रहिए। Thank you so much for watching Twins My World Baby.